पंद्रवी शताब्दी का समय भारत में अनेक छोटे बड़े राज्ये थे, उन में से एक था मेवार्ड, मेवार्ड जो उस समय राजपूताना के एक प्रमुख राज्ये के रूप में उभरा था, यहे वह काल था, जब भारत में मुगलों का शासन बढ़ता चला जा रहा था, अनेक राज्ये मुगलों की अधिनता स्विकार कर चुके थे, इधर उत्तर भारत में राजपूत एक प्रमुख शक्ति थे, मेवार्ड पर सिसोधिया वंश के राजपूतों का शासन था, जिनका मुगलों के साथ बराबर विरूद बना रहता था, मेवार्ड के इतिहास के पन्नों को पल्टें, तो एक प्रमुख शूरवीर का नाम उभरता है, यह नाम है महराना प्रताप का, महराना प्रताप, शौरी के प्रतीक, मात्र भूमी पर मर मिटने वाले स्वतंत्रता के पुजारी, वीर प्रताप की शौरे गाथाओं से अरावली की घाटी आज भी गूंज रही है, मेवार्ड के दो प्रमुख किले हैं, कुम्भलगर और चितोडगर, पंद्रवी और सोलवी शताब्दी में, मेवाल के राणा, कुम्भा और राणा सांगा ने मेवाल की कीर्ती को शिखर तक पहुचाया। उन्ही के वन्शज महराना प्रताप का जन्म, 9 मई 1540 को कुम्भलगर के किले में हुआ। यहीं इसी स्थान पर। कुम्भलगर के तत्कालीन महराना उदय सिंग और महरानी जैवंती बाई का पुत्र प्रताप। मेवाल का उत्तरा अधिकारी, प्रजा का दुलारा, भीलों की देखरेक में पला बड़ा, जिसे प्यार से वे कूका कहते थे। मेवाल का भावी महराना वनवासियों के साथ बेहत प्रसन रहता। देश प्रेम की ज्वाला उसके हरदय में सदा प्रज्वलित रहती जो उसे अपने पूर्वजों से विरासत में मिली थी। मेवाल सदा से ही मुगलों की आँख की किरकरी रहा और युद्ध पोते रहा। मेवाल का राजनीतिक महत्व तो था ही साथ ही वह गंगा भूमी के व्यापार मार्ग को पश्चमी तट से जोड़ता था। अतह मेवाल को अपने अधीन करना मुगल शास्कों के लिए जरूरी हो गया था। मध्यकालीन भारत का इतियास देखें तो पाएंगे के उस काल में महत्वा कांक्शी मुगल समराट अकबर का सामराज्ये लगभग पूरे भारत में च्छा चुका था। अनेक राजपूस सर्दार यहां तक के राणा प्रताप के कुछ परिजन भी अकबर की अधीनता स्वीकार कर चुके थे। और परिणाम स्वरूप उन्हें मिले थे उंचे ओहदे उंची पद्वियां और जागीरें। पर राणा प्रताप अकबर जैसी महा पराक्रमी सम्राट की सामने नहीं जुके। कहा जाता है कि 28 फरवरी सन 1572 को होली के दिन प्रताप का गोगुंदा के किले में राज्या भिशेक हुआ। जब प्रताप का राज्या भिशेक हुआ तब उन्हें न कोई राज्धानी मिली न साधनों का जरिया। वे बहुत कम साधनों से ही मुगल सम्राट से जूजते रहे। प्रताप ने हर संकट को चुनौती समझा और इस से उनके संकल्प और अधिक मजबूत होते गए। अकबर ने राणा प्रताप को यह समझाने के लिए कि वहें उनकी अधिनता स्विकार कर लें अनेक दूत भेजे। पर राणा स्वाभिमानी थे, देशभक थे, वे नहीं माने। उनका राजसी वैभव छूट गया। किन्तु कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी राणा प्रताप ने अकबर की अधिनता को स्विकार नहीं किया। जैसी उनकी पैनी तलवार थी, वैसा ही चौकन्ना था राणा प्रताप का प्रिये घुडाचे तक। जैसी मेवार की भोगौलिक स्थिति को देखें तो पाएंगे के इसका अधिकांश भाग पत्रीला और पहाडी है। आसपास जंगल हैं और जन जातियों की बस्तियां हैं। राणा प्रताप ने जन जातियों के रण बाकुरों को अपने साथ लिया और युद्ध की तैयारियां करते रहे। अधारा जून सन पंद्रा सो चेहतर इस्वी को अधिकांश जातियों के रहे। अकबर की सेना और महराना प्रताप के बीच इतिहास प्रसिद्ध हल्दी घाटी का युद्ध हुआ। एक और राजा मान सिंग के नित्रत में अकबर की विशाल सेना थी। कहा जाता है इस सेना में दस हजार घुड सवार थे और हजारों पैदल शिपाही थे। दूसरी ओर राणा प्रताप की सेना में केवल तीन हजार घुड सवार और मुठी भर सैनिक थे। मगर ये सैनिक मात्र भूमी पर मर मिटने वाले रण बाकुरे थे। यहाँ हुआ यहाँ हुआ हाँ यहाँ हाँ यही वे विश्व प्रसिद्ध हल्दी गाटी है, जहां से होकर प्रताप की सेनाओं ने इस गाटी को पार करके उस पार खमनोर के समीब खड़ी मुगल सेनाओं से संगर्ष किया था इस गाटी की विशेशता यह है कि इस गाटी के जो मिट्टी है उसका रंग पीलापन लिये हुए है, इसलिए हल्दी के समान रंग वाली मिट्टी का होने के कारण इसको हल्दी गाटी कहा जाता है यह बहुत ही तंग दर्रा है जिसमें से होकर प्रताप की सेनाओं ने आगे बढ़ करके मुगलों की सेनाओं का विरोत किया था यह रक्त तलाई है, रक्त तलाई का अर्थ है कि जहां पर खून की तलाई भर गई थी, खून का तलाब बन गया था आपको विदित है कि इस और हल्दी गाटी है, हल्दी गाटी का जो मुह है वो लगबग यहां से 1.5 किलो मिटर दूर है इसी तरफ बाई और मुगलों की सेनाओं का पड़ाव था यह जिस और आप अभी यह बंबूल के पेड़ हैं, इन पेड़ों के पीछे उस जमाने में केवल सीधा मेदान था और उस मेदान की जो सीमा है वो आगे बनास नदी से मिलती है जो मुगलों की सेनाओं थी वो उस बनास नदी के किनारे से इस प्रदेश से इस भाग से बढ़ती बढ़ती इस स्थान तक आई थी मुगलों की सेनाओं हल्दी गाटी के मुँ तक पोंची थी प्रताप की सेनाओं ने उनको खदेड़ते खदेड़ते लगवग 1.5 km तक यहां लियाए यही वैस्थान है जहांपर मुगल सेना के सेनापती मान सिंग के हाती पर प्रताप ने अपने घुड़े पर चलांग लगाई थी और यही वैस्थान है जहाँ पर चेटक का पिछला पेर हाती की सून में बंडी तलवार के कारण कट गया था यही वैस्थान है जहाँ पर हकीम खांसूर ने प्रताब को सला दी थी कि वो पीछे लोड जाए क्योंकि उसके प्राण संकट में थे यही वे स्थान है जहाँ पर इसके साथ चलने वाले वीरों ने अपना बलिदान दिया था जालामान ने अपने सर पर छत्र रखकर के यह कहना प्रारम किया कि महाराना परताब मैं हूँ और इस प्रकार भेंकर अंतिम युद्ध की जी उपरनेती है वो यहाँ पर खून की सरिता के रूप में हुई थी यहाँ पर एक वीर विशेश का भी में नाम लेना चाहोंगा वीर वर पुंजा जिसके की साथी लोग इन पहाड्यूं के अंदर पिछे उर की पहाड्यूं के अंदर थे उनहोंने पीछे से पत्थर बरसाने प्रारम किये थे और यहाँ पर एग वीर जो कि इस ओर इस चत्री की तरफ में इशारा कर रहा हूं यह राम सिंग तमर की है जो ग्वालेर का महराजा था और वो भी इस लड़ाई में अपने पुत्रों के साथ मोजूद था यहां पर अब लड़ता हुआ मारा गया और यह वह मद्य स्थल था जहां पर भहिंकर युद्ध हुआ यह लेकिन प्रताप का मस्तक नहीं जुका हल्दी घाटी युद्ध समाप्त हो जाने पर भी महराणा प्रताप का संगर्ष जीवन भर चलता रहा पराजित हो जाने पर भी अरावली की घाटी गुझ उठी प्रताप की कीर्थी और पराक्रम की गाथा से प्रताप की यशो गाथा नेवार तक ही सीमित नहीं रही बलकि समूचे देश में फैल गई हल दी घाटी रंगी खुण सुना लो बहिएंगए हाल दी घाटी रंगी खुण सुना लो बहिएंगए चमकी मेवारी तलवार बैग्या खोन आरा पर नाल राना सुनता जा जो जे सुन ताजा जोजे मेवाडी राणा सुन ताजा जोजे मा मेवाडी शिर्दार नील भोडारा अस्वार राणा सुन ताजा जोजे राणा ने जंगल में शरण ली हल्दी घाटी युद्ध के पश्चात राणा प्रताप के सामने समस्या थी के राजधानी कहां ले जाएं उदयपूर से सोला किलो मीटर दूर एक स्थान था चावंड चावंड एक ऐसा स्थान था जहां पहुँचने के लिए लंबा पहाडी रास्ता पार करना पड़ता था यहां पानी की भी सुविधा थी यहीं उन्होंने अपनी नई राजधानी बनाई और शासन व्यवस्था मजबूत की राणा प्रताप ने भामा शाह और भील सरदारों के साथ मिलकर धन और जनशक्ती संगठित की राणा प्रताप ने छापा मार युद्ध जारी रखा सन 1589 के बाद राणा पर मुगलों का दबाव कुछ कम हुआ क्योंकि अकबर का ध्यान अब पूर्वी भारत के विद्रोह और उत्तर पश्चमी सीमावर्ती गतिविधियों पर था राणा ने अवसर का लाब उठा कर चितोड और मांडल गड़ को छोड अपने राज्य का एक प्रमुख हिस्सा वापस हासिल कर लिया और मेवाड फिर से स्वतंत्र हो गया ऐसा माना जाता है कि मेवाड के सिंग राणा प्रताप शेर का शिकार करते हुए गहरी चोट खाकर घायल हो गए और 19 जन्वरी सन 1597 को चावंड में ही महराणा प्रताप ने अपना शरीर त्याग दिया महराणा प्रताप ने ऐसे उची आदर्शों को स्थापित किया जो देश और काल की सीमा से परे मात्र भूमी प्रेम और स्वाभी मान को नरंतर प्रेड़ना देता रहा है और देता रहेगा आमाई एडा पूत जन जैडा राण परताप अकबर शूत ओज के धैं आमाई झान झान झाल को नो देता रहा है